दोस्तों, कुछ मुख्य टॉपिक में बात करेंगे और वो टॉपिक ये है कि अभी Board का प्रिपरेशन कैसे करना चाहिए, how to get 90 plus marks in board. सबसे पहली बात तो ये है कि आप यदि Board का स्टूडेंट हैं तो आपको अभी रिवीजन फुल करना चाहिए। तो रिवीजन करने का तरीका क्या है हम आपको बताते हैं। तो चलिए, सबसे पहला तरीका, आपका मेन फोकस अभी मैथ में होना चाहिए। जी हाँ, मैथ में, मैथ आपका 100 नंबर का पूछा जाता है। 100 में यदि आप 90 प्लस लाते हैं तो आपका रिजल्ट बेहतर बन सकता है। अक्सर बच्चे मैथ में स्लिप करते हैं, हर एक इलाके से यही नोटिस, यही जानकारी मिलती है कि मैथ में ही स्लिप किया, फेल भी हुआ तो मैक्सिमम बच्चे मैथ में ही फेल होते हैं। तो मैथ में आपको कम से कम 2 से 3 घंटा रेगुलर टाइम देना है और जितने भी क्वेश्चन आपके टीचर, आपके सर द्वारा बताए गए हैं उसको फुल रिवीजन में रखना है। दूसरी बात करें हम 100 नंबर का उर्दू या संस्कृत, जो बच्चे उर्दू भाषी हैं वो उर्दू में फोकस करेंगे क्योंकि वो भी 100 नंबर का है, और जो बच्चे संस्कृत भाषी हैं वो संस्कृत में फोकस करेंगे। आगे हम बात करें हिंदी का, तो देखो हिंदी भी 100 नंबर का है और जो बच्चे हिंदी में 80 प्लस करेंगे, 80 प्लस मार्क्स यदि आप लेके आ जाते हैं तो आपका रिजल्ट बेस्ट होगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। चलिए आगे हम बात करें तो आपका मैथ, हिंदी और संस्कृत या उर्दू, ये तीनों मिलाकर के आपका 300 नंबर का हो गया। अब हम बात करेंगे सोशल साइंस का, जिसको बोलते हैं सामाजिक विज्ञान। तो देखिए सामाजिक विज्ञान में आपका चार बुक्स, यानी चार बुक्स का कॉम्बिनेशन होता है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक्स। ये चार मिलकर के आपका 80 नंबर का पूछेंगे और 20 नंबर जो है वो आपका प्रैक्टिकल मिलेगा। अब बात करते हैं हम साइंस का, तो इसमें तीन बुक्स का कॉम्बिनेशन होता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ये तीनों मिलाकर के आपको 80 नंबर का थ्योरी लिखना है, उसमें से 40 ऑब्जेक्टिव आएगा, 40 सब्जेक्टिव आएगा, उसके बाद 20 नंबर आपका स्कूल द्वारा दिया जाएगा। ओके, तो इस तरह से कुल मिलाकर के आपका टोटल 500 नंबर का एग्जाम होता है। यदि 500 में आप यदि मैथ में 90 प्लस करते हैं, हिंदी में यदि 85 प्लस करते हैं, संस्कृत या उर्दू में आप 85 प्लस करते हैं, साइंस में यदि आप 85 प्लस लाते हैं, सोशल साइंस में आप 90 के आसपास लाते हैं, तो कुल मिलाकर के आपका रिजल्ट 400 प्लस जाएगा। तो अगर आपका सपना सिर्फ 400 प्लस करने का है तो आप इस तरह का टारगेट लेकर के पढ़ सकते हैं। और अगर जो बच्चे ये चाहते हैं कि ना मैं Board टॉपर बनूं, टेन टॉप में मेरा नाम आए, तो उनको भी फुल मैथ में फोकस करना चाहिए। हंड्रेड में हंड्रेड यदि आप ऑब्टेन कर लेते हैं तो समझ जाइए कि आप का मैथ में यदि रिजल्ट बन गया, मैथ में यदि रिजल्ट बन गया, बाकी सब्जेक्ट हिंदी, उर्दू या संस्कृत में अच्छा रिजल्ट बन जाता है, तो समझ जाइए कि आपका रिजल्ट बेस्ट होगा, इसमें कोई शक नहीं है। तो पढ़ने का कुछ नियम है, कुछ कानून है, कुछ कायदा है, उसको यदि आप फॉलो करते हैं तो आपका रिजल्ट बेस्ट होगा, बेस्ट नहीं बहुत ही बेस्ट होगा। तो आपको पढ़ने का नियम क्या है, तो आपको एक रूटीन बनाना है, रूटीन के अनुसार आपको डेली पढ़ना है। डेली कैसे पढ़ेंगे, जैसे मैथ डेली दो से ढाई घंटा पढ़ेंगे, उसके बाद साइंस पढ़ेंगे एक से डेढ़ घंटा, सोशल साइंस डेढ़ घंटा पढ़ेंगे, उसके बाद हिंदी कम से कम आपको पैंतालीस मिनट से लेकर के एक घंटा का टाइम देना है, उर्दू में पैंतालीस मिनट से लेकर के एक घंटा का टाइम देना है, यानी टोटल मिलाकर के आपको डेली छः से सात घंटा पढ़ना है यदि आप रिजल्ट बेस्ट चाहते हैं तब। तुक्का कैसे लगाया जाता है, मैथ रिवीजन करने का सही तरीका क्या है, समझिए ज़रा। मैथ रिवीजन करने का सही तरीका ये है, बहुत बच्चे क्या करते हैं, मैथ लेके बैठ गए, आप रिवीजन कर रहे हैं तो एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर, सात नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर एक तरफ से बनाते जाते हैं। तो ऐसा नहीं करना है। आप मैथ रिवीजन करने बैठे, जैसे ही बैठे आपको लगा कि मेरा एक नंबर बन जाएगा, दो नंबर बन जाएगा, तीन नंबर बन जाएगा, चार नंबर बन जाएगा, बनते बनते दस तक बन जाएगा, तो उन दस में से एक से लेकर के दस में से कोई एक दो सवाल बनाना है आपको, उसके बाद छोड़ देना है। उसके बाद दस से लेकर के बीस की जो बात की जाए तो दस से बीस के बीच यदि आपका कोई डाउट है तो वो बनाना है, ए टू जेड नहीं बनाना है। अब गधा की तरह बैठ करके पूरा एक से लेकर पचास क्वेश्चन बना रहे हैं बना रहे हैं, ऐसा नहीं करना है, तुक्का लगाना है। जो बन जाएगा उसमें टाइम वेस्ट करके क्या फ़ायदा, टाइम वेस्ट नहीं करना, जो बनेगा उसको स्किप करना। ओके, बात करेंगे फॉर्मूला। फॉर्मूला देखिए, मैथ का मेन पॉइंट जो है वो फॉर्मूला याद करना होता है। तो फॉर्मूला आप किसी एक कॉपी में, छोटा सा कॉपी में लिख लेंगे। लिख लेने के बाद आपको डेली सुबह मॉर्निंग टाइम पंद्रह से बीस मिनट डेली पढ़ना है। जितना भी फॉर्मूला लिखाया गया है उन सभी फॉर्मूला को आप एक कॉपी में नोट कर ले। नोट कर लेने के बाद उन सभी फॉर्मूला को डेली मॉर्निंग टाइम बीस से तीस मिनट रेगुलर डेली आपको पढ़ना है, याद करना है, वो अपने आप याद हो जाएगा। यदि आप मैथ में अच्छा करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको फॉर्मूला में ध्यान देना ही होगा। Okay, thank you.